अस्सलामु अलैकुम, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह वबाद। इस वीडियो में हम Quran ko samjhne ke kuch अहम Usool जानेंगे, तो आइए देखते हैं ये Usool क्या है।
Qul Foundation.
तो Quran ko samjhne का सबसे पहला Usool ये है कि Quran ko समझा जाएगा Quran के ज़रिए। इसकी दलील की बात करूँ तो सूरह अनाम सूरह नंबर छः की आयत नंबर 82 जब नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइका लहुमुल अम्न व हुम मुहतदून, कि वो लोग जो ईमान लाए और अपने ईमान को ज़ुल्म के साथ न मिलाया, वही लोग अमन में हैं और वही लोग सीधे रास्ते पर हैं। इस आयत के नाजिल होने के बाद सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके अर्ज़ करने लगे कि या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, इस आयत में तो कहा जा रहा है कि जो लोग ईमान लाए और अपने ईमान को जुल्म के साथ नहीं मिलाया वही लोग अमन में हैं और वही लोग सीधे रास्ते पे, तो हम में से कौन सा ऐसा शख्स है जिसने अपने नफ्स पर जुल्म ना किया हो? तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें जवाब देते हुए कहते इन्नहु लैसल्लज़ी तानून, ये ये इससे ये मुराद नहीं है जो तुम समझते हो। अलम तस्मऊ, क्या तुमने नहीं सुना, मा कौल अल अब्दुस्सालिह, कि अल्लाह के नेक बंदे लुकमान हकीम ने क्या बात कही थी। और फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह लुकमान सूरह नंबर इकतीस की आयत नंबर तेरह पढ़ते हैं, जिसमें लुकमान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नसीहत करते हुए कह रहे हैं, या बुनैया, ए मेरे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिरक मत करना, अल्लाह के साथ किसी को कभी साझे ना बनाना। क्यों? क्योंकि इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिरक ये ये जुल्म अज़ीम है, सबसे बड़ा गुनाह है। तो सूरह अनाम सूरह नंबर छः की आयत नंबर 82 में जो जुल्म वर्ड आया उसका मतलब, उससे मुराद जुल्म अज़ीम यानी शिरक है। तो इस तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Quran की तफसीर की Quran के ज़रिए, और हमें मिला अपना उसूल नंबर एक कि Quran को समझेंगे Quran के ज़रिए। अब बढ़ते हैं उसूल नंबर दो की तरफ, जो ये है कि Quran को समझा जाएगा हदीस के ज़रिए। तो इस पे भी अगर मैं दलील की बात करूँ तो सूरह जुमा सूरह नंबर 62 की आयत नंबर 9 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुआ फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बई, कि ए ईमान वालो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ईमान वालों से कह रहे हैं कि ए ईमान वालों, जब तुम जुमा के दिन सलात के लिए निदा सुनो तो तुम अपनी तिजारत को, अपने कारोबार को रोक कर अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो, अल्लाह के ज़िक्र में लग जाओ। इस आयत में सलात के लिए निदा, इससे मुराद अज़ान है। ये हमें मिलता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में। और वो अज़ान कैसे देनी है, क्या तरीका होगा अज़ान देने का, कौन से अल्फाज इस्तेमाल किए जाएंगे, इसका बयान पूरे Quran में हमें कहीं नहीं मिलता है। ये भी हमें मिलता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में। सुनन अबू दाऊद की हदीस नंबर 500 में आपको अज़ान का तफसील से ज़िक्र मिलेगा। तो इस तरह Quran ko samjha gaya हदीस के ज़रिए और हमें मिला अपना उसूल नंबर दो के Quran ko samjhenge हदीस के ज़रिए। अब आते हैं उसूल नंबर तीन की तरफ के Quran ko samjha जाएगा सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन के अकवाल, आपके कौल से। अब इस पे भी दलील की बात करूँ तो Quran की सबसे छोटी सूरह सूरह कौसर की आयत नंबर दो, फ़सल्लि लिरब्बिका वनहर। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सहाबी रसूल अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस आयत की तफसीर में कहते हैं कि इस आयत में फ़सल्लि लिरब्बिका वनहर से मुराद है कि अपने रब के लिए नमाज़ पढ़ो और सीने पर हाथ बांधो। और हमें मिला अपना उसूल नंबर तीन के Quran ko samjhenge सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन के कौल आपके अकवाल से। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें Quran ko सही तरीके से समझ कर उस पर सही तरीके से अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। Aameen Ya Rabbal Alameen. व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।